नमस्ते दोस्तों, मैं आपका दोस्त Amit, आप सबका मेरे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज बात करेंगे एक नए लोकेशन के बारे में। वो लोकेशन बहुत सारे मेडिकल स्टोर का होता है, वो होता है एक hospital के नज़दीक में, hospital के प्रीमाइसेस में नहीं, hospital के नज़दीक में। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, hospital के प्रीमाइसेस में जगह नहीं होती या फिर ऑलरेडी hospital का खुद का एक मेडिकल स्टोर होता है जिसमें इनकी खुद की ओनरशिप रहती है और फार्मासिस्ट सिर्फ एम्प्लॉय ही होता है वहाँ पे। तो ऐसे केस में आपको चांस नहीं होता है, तो आपको अगर खुद का स्टोर शुरू करना है तो hospital के नज़दीक में शुरू कर सकते हैं। तो इसमें भी प्रकार होते हैं, जैसे कि एक hospital है, दो hospital है, तीन hospital है। तो जैसे कि मेरा खुद का भी स्टोर है, वो एक तीन hospital के नज़दीक में है, जहाँ पे एक होम्योपैथिक है, एक गायनेकोलॉजिस्ट है और एक डेंटिस्ट है। ओके, तो क्या होता है ना, इसमें बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी होती है बिजनेस करने की, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ कस्टमर्स आते हैं और बेनिफिट भी काफ़ी अच्छा है। तो इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में, इस लोकेशन के स्पेसिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे। ये अगर आपको hospital के नज़दीक में आपको लोकेशन मिला है मेडिकल स्टोर का, तो किस प्रकार आप इसको ग्रो कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस hospital के नज़दीक में अगर आप शुरू करना चाहते हैं ना, तो hospital कौन सा है। hospital में भी कई सारे टाइप है। अब इसमें डॉक्टर की भी categories है, जैसे डॉक्टर जनरल प्रैक्टिशनर होते हैं, BAMS, BHMS, MBBS ये होते हैं। अदरवाइज दूसरे डॉक्टर होते हैं जो स्पेशलिटी के होते हैं, जैसे पेडियाट्रिक हो, गायनेकोलॉजिस्ट हो, ठीक है, डर्मेटोलॉजिस्ट हो, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हो, तो ये डॉक्टर है, ऑर्थोपेडिक हो, इस फिजिशियन हो। इसके बाद नेक्स्ट है सुपर स्पेशलिटी, जैसे psychiatric doctor, neurologist doctor. Okay, तो ऐसे आपको देखना है कि आपके एरिया में कौन से डॉक्टर है, अकॉर्डिंगली आपको उसके अनुसार मेडिसिन रखनी होती है। लेकिन दूसरी चीज़ है, आपको hospital की भी टाइप देखना है। कुछ hospital होते हैं जहाँ पे डे केयर होता है। डे केयर मतलब यहाँ पे कोई एडमिशन नहीं होता, सिर्फ वहाँ पे पेशेंट को डायग्नोज किया जाता है, एडमिशन नहीं होता। और दूसरा होता है वहाँ पे IPD होती है। IPD मतलब बेड्स होते हैं, पेशेंट्स को एडमिट किया जा सकता है वहाँ पे। तो 10, 20, 30 बेड के hospital भी हो सकते हैं, ठीक है। तो या फिर इवन मल्टी स्पेशलिटी भी हो सकता है। मल्टी स्पेशलिटी मतलब क्या, मतलब बहुत सारे डॉक्टर्स हैं अंदर, लगभग 4 से 6 डॉक्टर है अंदर अलग अलग क्वालिफिकेशन के, और वो डॉक्टर यहाँ पे डायग्नोसिस करते हैं। और ऐसे केस में भी अंदर स्टोर हो सकता है, आपको वहाँ पे भी बाहर आपका स्टोर है, तभी भी ये आपको ये वीडियो बहुत मददगार है। ओके, तो आपको देखना है कि IPD है, OPD है, डॉक्टर की क्या क्वालिफिकेशन है, उसके अनुसार नेक्स्ट स्टेप है मेडिसिन। मेडिसिन जो भी अवेलेबल वो मतलब वो लिख रहे हैं वो अवेलेबल होना चाहिए। प्रिस्क्रिप्शन की लिस्ट आपके पास होनी चाहिए। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, डॉक्टर विजिट करनी पड़ेगी, फ्रिक्वेंटली विजिट करनी है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार किया फिर महीने में गए नहीं, ऐसा नहीं है। हफ्ते में, 15 दिन में फ्रिक्वेंटली विजिट करनी बहुत ज़रूरी है, जिसके अनुसार आपको आपके एरिया की डिमांड जो डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन लिखते हैं उसके अनुसार आप अवेलेबल कर सके। जब भी अवेलेबल करें तो आपको ये भी ध्यान में रखना है कि आपको प्रिस्क्रिप्शन कितने आ रहे हैं। मतलब hospital के नज़दीक में और hospital में कोई फार्मेसी नहीं है तो आपको प्रिस्क्रिप्शन बहुत ज़्यादा आने के चांसेस है। लेकिन अगर hospital के प्रीमाइसेस में है ऑलरेडी और आपका भी फार्मेसी है तो फिल्टर होते हैं, जैसे आपको 50% 60% आ सकते हैं या फिर कम भी आ सकते हैं, ये डिपेंड है। तो आपको उसके अनुसार पहले अंदाज़ा लेना है कि कितने मेडिसिन्स आपके यहाँ पे सेल होते हैं, कितना डेली काउंटर होता है, कितने number of percentage of the customer आपके पास आ रहे हैं, उसके अनुसार फिर आप परचेस कर सकते हैं। जैसे कोई पर्टिकुलर मेडिसिन है, डॉक्टर कंटिन्यूसली लिख रहा है, जैसे कि बहुत बार क्या होता है ना, एंटासिड, एक एंटासिड सबको लिख रहे हैं डॉक्टर, तो उसका सेल काफी ज्यादा होता है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, उसका बल्क परचेस करना है, स्कीम देखनी है और बल्क परचेस करना है। चाहे तो आप क्रेडिट भी ले सकते हैं अगर बल्क परचेस करते हैं तो वो डिपेंड है कंपनी और डिस्ट्रीब्यूटर पे, लेकिन आपको बल्क परचेस करना ये है, जो मेडिसिन डिमांडेड है, जो ज्यादा जा रही है, उसके अनुसार आप इन्वेंटरी मैनेज करें। अब यहाँ पे क्या होता है ना, सपोर्ट होता है hospital का, वो एक अच्छी बात होती है, क्योंकि आपको श्योरिटी होती है कि ये डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन लिखते हैं, इतना लिखते हैं तो ये इतना डेली सेल हो सकता है। एक टेंटेटिवली आप आइडिया लगा सकते हैं, शुरुआत में नहीं, एक 3 महीने के बाद आपको वो आइडिया लग जाएगी। ओके, तो ये आपका इन मैनेजमेंट रहना चाहिए इन्वेंटरी का कहा, और इसमें इसके अकॉर्डिंगली जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है उनको कनेक्ट करना है। अब यहाँ पे क्या है ना, आपको प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा मिलने के लिए प्रोडक्ट स्कीम, कैश डिस्काउंट पे ज़्यादा फोकस करें। जो प्रोडक्ट स्कीम ज़्यादा है उसमें बल्क परचेस करें, बल्क परचेस पे कैश परचेस करें, जिससे आपको अच्छा कैश डिस्काउंट मिलेगा। तो आपका जो प्रॉफिट है तो 20% से लेकर लगभग 25, 30, 32% तक भी जा सकता है, जिससे आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा। ओके, एंड अगर आपके एरिया में कैश की मतलब कैश डिस्काउंट चल रहा है, लोगों को डिस्काउंट आप दे रहे हैं तो फिर ठीक है, अदरवाइज अगर नहीं चल रहा ऑन MRP he directly दे सकते हैं मेडिसिन। अब बात करते हैं इन्वेंटरी की। इन्वेंटरी में आपको मेडिसिन तो रखने ही है, लेकिन मेडिसिन में भी पेरेंटल प्रिपरेशन होते हैं, मतलब इंजेक्टेबल। जब डॉक्टर कोई भी OPD हो, IPD हो, डॉक्टर इंजेक्शंस तो पेशेंट को कई कबार देना भी होता है। तो ऐसे केस में ना इंजेक्शंस आपके पास होने चाहिए जो डॉक्टर्स की रिक्वायरमेंट के अनुसार। कई कबार अगर पेडियाट्रिक डॉक्टर है तो वैक्सीन भी रखने पड़ते हैं, डॉक्टर खुद के पास रख रहे हैं तो देखिए, अदरवाइज आप भी रख सकते हैं। एंड नेक्स्ट केस में सर्जिकल्स, जैसे आपके एरिया में डॉक्टर ऑर्थो या गायनेक है तो वहाँ पे सर्जिकल्स लगेंगे, ठीक है, तो सर्जिकल्स भी आपके पास होने चाहिए। तो देखिए किस प्रकार आपके एरिया में डॉक्टर उसके प्रकार आपको रखना चाहिए, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा best doctor category gynaecologist, ortho, surgeon, physician, ये डॉक्टर की कैटेगरी काफी बेनिफिशियल है आपके एरिया में। इवन डर्मेटोलॉजिस्ट भी काफी अच्छे रह सकते हैं। ओके, तो ये प्रिस्क्रिप्शन आपको काफी अच्छे अमाउंट में दे सकते हैं जिसका वैल्यू अच्छा होगा।
तो इस प्रकार आपको मेडिसिन रखना है। साथ में आप FMCG product भी रखिए। FMCG की इतनी ज़्यादा रेंज रखने की जरूरत नहीं होती, जो डिमांडेड है वैसे ही रखिए, धीरे धीरे बढ़ाइए। लेकिन अगर आपने डेडिकेटेड FMCG भी रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, जिससे और भी अच्छा होगा, कस्टमर को कोई दूसरी जगह पे जाने की जरूरत ही नहीं रहेगी, वहाँ पे सब मिल जाएगा, FMCG मिल जाएगा, मेडिसिन भी मिल रहे हैं, सब चीज़ें। ओके, इसके बाद आप as per the demand surgical रख सकते हैं एंड जेनेरिक्स भी। जेनेरिक्स का सेल आपका मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में, जेनेरिक्स भी आपको रखना है। ओके, तो आपको इसके बारे में नॉलेज चाहिए, जो प्रोडक्ट का ओवर the counter customer है उसके लिए आपको जेनेरिक्स रखना होता है। तो ये हो गया inventory management के बारे में और डॉक्टर कनेक्टिविटी के बारे में, ठीक है, डॉक्टर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के बारे में। अब बात करते हैं यहाँ पे कोई कैंपेन्स करने की जरूरत है क्या? हाँ, कैंपेन्स कर सकते हैं। वैसे भी डॉक्टर्स डिपेंडेबिलिटी है आपकी, लेकिन फिर भी नंबर ऑफ कस्टमर बढ़ाने के लिए आपको थोड़े campaign करने पड़ेंगे। अब देखिए आपके पास कस्टमर तो है, ठीक है, मतलब पेशेंट तो है, अब पेशेंट के रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको जाना है। एक इंडिविजुअल pharmacy में क्या होता है, जहाँ पे डॉक्टर सपोर्ट नहीं है वहाँ पे हर चीज़ करनी होती है, पेशेंट इनवाइट भी करने होते हैं, फिर उनको एक्टिविटी करनी होती है। यहाँ पे क्या होता है, पेशेंट इन्वाइट करने की ज़्यादा जरूरत नहीं होगी, आपके ही पेशेंट जो hospital के उनको एक्स्ट्रा सर्विसेज आप दे सकते हैं। जिसमें सबसे पहला आता है कांस्य थाली मसाज। कांस्य थाली मसाज मतलब आयुर्वेदिक मसाज होता है, कांस्य थाली मसाज का एक मशीन आता है, तो उसके अनुसार आप कर सकते हैं। वैसे ऑलरेडी इस पे वीडियो बनाए, ऊपर आई बटन पे लिंक प्रोवाइड की गई है, वहां से टॉक्सिन्स निकलते हैं बॉडी के, तो वो एक अलग से बिजनेस हो सकता है। अदरवाइज एक्यूप्रेशर का भी एक अच्छा मतलब उसका भी इक्विपमेंट आता है जिससे लोगों को रिलैक्सेशन मिलता है। एक्यूप्रेशर ये एक बहुत ही वेल नोन थेरेपी है, ठीक है, ये भी आप अप्लाई कर सकते हैं आपके एरिया में। साथ में होम डॉक्टर विजिट, आपके एरिया में पेशेंट को कोई ज़रूरत है तो होम विजिट भी कर सकते हैं। अगर आपके एरिया के डॉक्टर ये नहीं कर रहे तो आप अलग से डॉक्टर अपॉइंट कर सकते हैं, अदरवाइज आपके ही एरिया के कोई डॉक्टर को कन्विंस करें और होम विजिट के लिए आप उनसे अप्रोच करें, ठीक है। तो इससे क्या होगा ना कि आपके पेशेंट, वैसे आपको इसका डायरेक्ट बेनिफिट नहीं है, डॉक्टर को ही होगा, लेकिन डॉक्टर के लिए और पेशेंट के लिए दोनों के लिए विन विन सिचुएशन हो जाएगी आपकी वजह से। इसके बाद हेल्थ चेकअप कैंप्स भी कर सकते हैं आप लेबोरेटरी से कनेक्ट करके। अदरवाइज मान लो आपके एरिया में जो hospital है वो भी नया है और आप भी नए, तो क्या करेंगे, तो आपको hospital की एडवर्टाइजिंग भी करनी पड़ेगी, ठीक है। इवन गवर्नमेंट के जो पोलियो के वैक्सीन होते हैं उसके लिए हॉस्पिटल्स लगते हैं, तो आप वहां पे भी जाके बात कर सकते हैं। अगर आपके लिए बूथ अगर अरेंज हो गया तो अच्छी बात है, लोग आ ही जाएंगे और ऑटोमेटिकली इंफॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। तो ये कैंपेन्स हैं। अब बात करते हैं एडवर्टाइजिंग। अब जैसे कि अगर आपके नियर बाय hospital नया है तो एडवर्टाइजिंग करनी पड़ेगी, एक फ्री कैंप्स रखना पड़ेगा जो डायग्नोसिस के लिए रहेगा। मान लीजिए आपके डॉक्टर रिस्पिरेटरी डॉक्टर है, स्पेशलिस्ट है, ठीक है, तो आपको उसके अनुसार उनके पेशेंट्स को डायग्नोसिस से फ्री कैंप रखना पड़ेगा, ठीक है। एंड अदर अगर ऑप्थेल्मिक है तो आई चेकअप का कैंप रखना पड़ेगा। तो ये डिपेंड है आपके hospital की रिक्वायरमेंट के अनुसार ये आप कर सकते हैं।
एंड आप एडवर्टाइजिंग करना चाहे तो सोशल मीडिया पे भी कर सकते हैं। ये किन के लिए एडवर्टाइजिंग, जो आपके hospital के कस्टमर नहीं है लेकिन दूसरे कस्टमर है, क्योंकि आपका शॉप तो बाहर है तो आप बाहर के भी कस्टमर कनेक्ट कर सकते हैं, तो उनके लिए सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं, जिससे आपके आपके एरिया में ऑर्डर जनरेट करने में हेल्प हो जाएगी। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है कि डॉक्टर भी आप ऑनबोर्ड कर सकते हैं। जैसे ऑनलाइन डॉक्टर कंसल्टेशन अभी काफ़ी अच्छा चल रहा है, तो आपकी एरिया में जो डॉक्टर है वही डॉक्टर ऑनलाइन कंसल्टेशन थ्रू, क्योंकि उनको भी एक बिजनेस मिले, कस्टमर मिले, साथ में पेशेंट कंफर्टेबल भी रहे, ऑनलाइन है। अगर किसी को दिक्कत है फिजिकली आने के लिए तो ये सेशन आप अरेंज कर सकते हैं। आप एप्लीकेशन थ्रू भी ये कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक अलग से एप्लीकेशन या एक प्लेटफॉर्म डेवलप करना पड़ेगा, लेकिन ये एक बेनिफिशियल आइडिया है। ये तो हो गया ये पूरा बिजनेस मॉडल के बारे में। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट्स क्या है और इसके चैलेंजेस क्या है, ठीक है, दोनों भी है। पहला बेनिफिट ये है कि यहाँ पे जैसे मैंने शुरुआत में बताया जेनेरिक, अगर आपके डॉक्टर काफी अच्छे कन्वर्ट होते, कनेक्ट होते हैं आपसे, तो आप जेनेरिक भी सेल कर सकते हैं, ठीक है। एंड दूसरा है, जैसे कि मेरा खुद का एक एग्जांपल बताता हूँ कि एक कुछ ब्रांड्स है जो ब्रांडेड के जेनरिक्स में चले गए, ठीक है। तो ऐसे ब्रांड जो ब्रांडेड में थे पहले, मतलब वेल कंपनी में थे जिसका मार्केटिंग होता था, अभी वो जेनरिक डिवीजन में गए, तो वो डॉक्टर्स को मालूम है कि इसकी क्वालिटी अच्छी है, तो वो अगर लिखेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, आपको ऑटोमेटिकली सेल मिलता जाएगा। और डॉक्टर अगर कन्वर्ट होते हैं तो आप पीसीडी भी कर सकते हैं। पीसीडी मतलब खुद की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं, किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेके आप वो प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और वो प्रोडक्ट की जो डिस्ट्रीब्यूशन की राइट्स है वो आप ही के पास होते हैं। ओके, तो पीसीडी बिजनेस क्या है इसके बारे में अगर आपको जानना है तो ऊपर आई बटन पे लिंक प्रोवाइड की गई है, वो वीडियो देखिए। लेकिन पीसीडी के प्रोडक्ट भी आप सेल कर सकते हैं। इवन सर्जिकल्स भी काफ़ी अच्छा सेल कर सकते हैं, क्योंकि फार्मेसी में जेनरिक, सर्जिकल, पीसीडी ये तीनों को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मार्जिन है, तो एक्स्ट्रा प्रॉफिट मार्जिन आप जनरेट कर सकते हैं, चाहे आप वो डिवाइड करें डॉक्टर के साथ या खुद करें, या आपके एरिया पे और आपकी कनेक्टिविटी पे डिपेंड है। और नेक्स्ट बेनिफिट है कि आपको डॉक्टर्स के भी पेशेंट मिलते हैं और आउटसाइड पेशेंट भी मिलते हैं, ये बहुत बड़ा बेनिफिट है, ठीक है। सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे निर्भर नहीं रहते। hospital pharmacy में क्या है कि अंदर फार्मेसी है तो बाहर के पेशेंट नहीं आते, लेकिन बाहर के फार्मेसी को आउटसाइड पेशेंट भी मिलते हैं और डॉक्टर भी मिलते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। एंड इसके बाद डिस्काउंट ज़्यादा नहीं लगता यहाँ पे, कम डिस्काउंट में ही आपका काम चल जाता है, कई कबार डिस्काउंट होता ही नहीं है सिस्टम। तो इस प्रकार आप यहाँ पे काफ़ी अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। लेकिन कुछ चैलेंजेस है, ठीक है। सबसे पहली चैलेंज है यहाँ पे क्या होता है ना कि कई कबार डॉक्टर डाइवर्ट भी होते हैं। जैसे डॉक्टर शुरुआत में फार्मेसी नहीं है उनके पास, आपके यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन आते थे, कई कबार ऐसा लगता है डॉक्टर को क्यों हम अपने प्रीमाइसेस में क्यों ना शुरू करें। तो बाद में क्या होता है ना, वो अपना खुद का फार्मेसी शुरू करते हैं और आपके ऑटोमेटिकली पेशेंट ड्रॉप हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, क्योंकि बहुत केस में, बहुत एरिया में मैंने ऐसा देखा है। इसके लिए ये चीज़ों में ध्यान में रखिए। And the next one, doctor instability. कई बार डॉक्टर है आपके एरिया में, उनका प्रैक्टिस अच्छा है, लेकिन वो समय पे आते ही नहीं है, हफ्ते में एक बार आते हैं, हफ्ते में दो बार आते हैं, दूसरी जगह पे विजिट होती है, तो कुछ फायदा ही नहीं है ऐसे केस में। तो देखिए डॉक्टर नज़दीक में भी है, लेकिन उनका डेली टाइमिंग कितना है और क्या प्रैक्टिस है, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन ओवरऑल ये बिजनेस काफ़ी अच्छा है, अगर आपको करना है तो ये आपका प्रेफरेबल लोकेशन चॉइस होनी चाहिए, ओके। तो अगर आपको फार्मेसी के बारे में पूरा डिटेल जानना है, लेकिन कैसे फार्मेसी शुरू करें, कैसे ड्रग लाइसेंस जनरेट करें, कैसे यहाँ पे सेल करें मेडिसिन, कहाँ से परचेस करें, प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है, क्रेडिट कहाँ से ले, एक्सपायरी मैनेजमेंट कैसा होता है, आप एक स्टोर से मल्टीपल स्टोर कैसे ग्रो करें, ऑनलाइन कैसे सेल करें, या फिर अपने बिजनेस को एक्सपांड कैसे करें, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं 9 days workshop on retail pharmacy business management, जहां पे हम एकदम स्क्रैच से, एकदम बेसिक से मैं खुद यहाँ पे गाइड करता हूँ आपको। बहुत कम दिन बचे इसके लिए, अगर आपने अभी भी एनरोल नहीं किया है आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे बताइए। वीडियो अच्छा लगता है, कंटेंट अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक करें। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल फार्मा बिजनेस के रिलेटेड कई सारे अपडेट्स देता है, चाहे वो रिटेल हो, होलसेल हो, थर्ड पार्टी हो, एक्सपोर्ट हो, तो आप यहाँ पे डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं हमारा चैनल। एंड साथ में ये वीडियो कई सारे अपने दोस्तों भाइयों तक शेयर करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी हेल्दी बी हैप्पी।